हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज कैबिनेट की बैठक थी और आज की कैबिनेट की बैठक में भी कुछ भी हासिल नहीं लगा है। खास करके सातवें चरण के जो अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे थे कि कम से कम सातवें चरण की विज्ञप्ति न सही तो नियमावली 2022 जो है वो पास हो जाए, लेकिन आप लोगों को हम दिखा रहे हैं कि आप यहाँ देखिए शिक्षा विभाग नौवें नंबर पे है और इसमें आज भी अभ्यर्थियों को निराशा ही हाथ लगी है। यहाँ लिखा हुआ है कि शिक्षा विभाग स्वीकृत्यादेश संख्या दो हज़ार अंठावन दिनांक उन्नीस ग्यारह दो हज़ार अठारह और इसके आगे कुछ डेट दिए गए हैं। और शिक्षक या शिक्षकेतर कर्मियों के पदों का प्रत्यर्पण तथा विभिन्न विश्वविद्यालयों में शिक्षक शिक्षकेतर कर्मियों के कुल चौदह से बीस पदों के सृजन की स्वीकृति प्रदान करने के संबंध में विश्वविद्यालयों में किया गया है, कॉलेजों में किया गया है, लेकिन जो विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति की बात है, खास करके सातवें चरण की जो नियुक्ति की बात है, इस पर कुछ भी हाथ नहीं लगा है अभ्यर्थियों को। एक बात स्पष्ट रूप से आप लोग भी समझ लीजिए कि जब तक नियमावली 2022 पास नहीं होती है तब तक सातवें चरण पे कुछ भी नहीं होने जा रहा है। चाहे कोई कितना भी कुछ भी कहे, नियमावली 2022 पास होने के बाद ही कुछ हाथ लगेगा। और नियमावली 2022 नहीं, ये बीरबल की खिचड़ी बन चुका है। बीरबल की खिचड़ी इसलिए बन चुका है क्योंकि अगर आप में इच्छा शक्ति होगी, आप काम करना चाहेंगे तो कोई ऐसा नहीं है कि इसमें कोई नया ग्रंथ लिखा जा रहा है जिसके लिए आपको दो से तीन महीने से आप नियमावली 2022 ही लिख रहे हैं। दो तीन महीने क्या कहे, अक्टूबर का महीना चल रहा है, अगस्त सितंबर अक्टूबर तीन महीने तो ऐसे ही बीतने पर जा रहे हैं। इससे पहले आप लोग को याद होगा कि नियमावली 2022 पे चर्चा कम से कम मार्च अप्रैल से चल रही है। भले उस समय ये खबर प्रकाश में नहीं आई थी, उस समय लोग विश्वास नहीं करते थे, लेकिन उस समय भी हम लोगों ने आपको बताया था कि नई नियमावली बनेगी। तो नियमावली 2022 पे चर्चा आज से नहीं, कम से कम मार्च अप्रैल से चली आ रही है और इतने महीने बीत जाने के बाद भी ये नियमावली अभी तक फाइनल नहीं हुई है। फाइनल नहीं हुई है नियमावली तो अभी तक तय भी नहीं हुआ है कि बहाली आखिरकार कैसे की जाए। मेन मुद्दा जो फंसा हुआ है एसटीटी का भी फंसा हुआ है, मेरिट नॉन मेरिट के जो अभ्यर्थी हैं इनकी भी बहाली फंसी हुई है। और आप लोग को पता होगा कि जैसा कि कहा भी जा रहा है कि जो सरकार है ये पहले हाई स्कूल का भर्ती करना चाहती है। हाई स्कूल का भर्ती करना चाहें या फिर प्राइमरी स्कूल का भर्ती करना चाहें, हम लोग तो यही चाहते हैं कि दोनों भर्तियां साथ में आएँ। लेकिन एक बात तय है कि जब तक नियमावली 2022 नहीं आती है तो पहली बात कि ये भर्ती स्टार्ट ही नहीं होगी और स्टार्ट भी होगी तो आपको हाई स्कूल के साथ ही स्टार्ट होगी। अब समस्या ये है कि आपको अभी तक आधा अक्टूबर बीत जाने के बाद भी 2022 नियमावली पर मोहर नहीं लगा है, तो इस पर मोहर लगेगा, इसी के बाद तो हाई स्कूल का वैकेंसी जो है ये स्टार्ट होगा और ये हाई स्कूल वाला एक बार कंप्लीट होगा, इसी के बाद आपको प्राइमरी स्कूल का दिखाई देने को मिलेगा। न 2022 नियमावली पे मोहर लगता है, न हाई स्कूल का स्टार्ट होता है, न प्राइमरी का स्टार्ट होता है। इस चक्कर में इससे सबसे ज़्यादा उत्साहित जो है अगर बीटेट के ही अभ्यर्थी हैं तो ऐसा है कि सीबीएसई ने इस बार सबको कन्फ्यूज़न में डाला हुआ है। सीबीएसई ने एकदम स्पष्ट रूप से कन्फ्यूज़न में डाल दिया है, किसी को कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है कि आखिरकार नया सीटेट क्यों नहीं हो रहा है। लंबे समय से आपने देखा होगा कि जिन भर्तियों की मांग थी कि बीटेट की परीक्षा हो जाए, जब बीटेट की परीक्षा से कुछ हाथ नहीं लगा अभी तक उन लोगों को, तो उनका कहना है कि कम से कम सीटेट ही हो जाए। लेकिन इस बार सीबीएसई ने इन लोगों को भी उलझन में डाल दिया। और आप देख रहे हैं कि सीटेट का अभी तक फॉर्म वगैरह भरा जाना चाहिए था, सीटेट का कोई फॉर्म वगैरह भी नहीं भरा है। एक बात पे चर्चा करनी और ज़रूरी है, वो है सुप्रीम कोर्ट में बीएड वर्सेस डीएलएड मामला। ये मामला आप चाहे आपको पसंद हो या नहीं हो, चाहे आप इसको छोटा समझे या बड़ा समझे, ये मामला 7wacharan पे असर डाल रहा है। प्रत्यक्ष रूप से असर नहीं डाल रहा है, अप्रत्यक्ष रूप से असर जरूर डाल रहा है। भले आपका कहना, आप मुझे नहीं पता आप बीएड किए हुए हैं या डीएलएड किए हुए हैं, मुझे इस बात की जानकारी नहीं है। जहाँ तक मेरी बात है तो मैं स्पष्ट रूप से बता दूँ, जो लोग नहीं जानते अभी तक, मैंने बीएड किया है, इसलिए मैं आ, ऐसा मत समझिए कि मैं बीएड के खिलाफ बोल रहा हूँ या कुछ भी। लेकिन एक बात स्पष्ट है कि जब तक इस मामले में कुछ स्पष्ट रूप से निर्णय नहीं आ जाता है, तब तक बीएड किए हुए जो अभ्यर्थी हैं इनकी जान अटकी रहेगी, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि क्या होने वाला है। कल सुप्रीम कोर्ट में जो मामला था उसमें जज साहब ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि 16 नवंबर को जो सुनवाई होने वाली है, इस 16 नवंबर के सुनवाई में जो भी फैसला निकल कर आएगा उसका प्रभाव संपूर्ण भारत पे पड़ेगा। मुझे आज भी याद है कि फरवरी में एक महिला हमसे बहुत ज़्यादा लड़ी थी, उस समय भी बीएड के मामले में एक वीडियो बनाए थे, फरवरी में वो हमसे लड़ी थी कि ये सुप्रीम कोर्ट का मामला बिहार पर असर नहीं करेगा। उस समय भी हमने उन्हें समझाने का प्रयास किया था कि मामला अगर सुप्रीम कोर्ट का है तो हर एक राज्य पर लागू होगा। अब ये बात अलग है कि बीएड की जीत हो जाए, अगर आपको लगता है बीएड की जीत हो जाए तो अच्छी बात है, अगर आपको लगता है डीएलएड की जीत हो जाए तो भी अच्छी बात है। मुश्किल यह है कि कहा नहीं जा सकता कि किस किसके मामले में क्या होने वाला, कोई कितना भी सर पटक ले, स्पष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता कि क्या हो। हाँ, मुझे ऐसा अनुमान लगा सकते हैं, मुझे अनुमान के आधार पर लगता है, चूँकि बीएड के जो अभ्यर्थी हैं ये उत्तर प्रदेश में भी नौकरी में है, बिहार में भी नौकरी में है, और एक दो अभ्यर्थी नहीं है, उत्तर प्रदेश बिहार के लोगों को मिला लिया जाए तो करीब करीब 60 से अस्सी हज़ार अभ्यर्थी जो हैं ये बीएड के आधार पर नौकरी में है। और कम से कम बिहार में तो लगभग छः महीने से नौकरी कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में भी साल भर से ऊपर से साल दो साल से नौकरी कर रहे हैं। इसके बाद अलग अलग राज्यों में बीएड को मौका दिया गया। हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि बंगाल में, वेस्ट बंगाल में भी बीएड जो वहाँ पे टीईटी हो रहा है उसमें बीएड को प्राइमरी में शामिल किया गया है, ठीक है। बिहार में भी बीएड को प्राइमरी में शामिल किया गया है।
अब क्या है कि आप बीएड को सिर्फ इसलिए बाहर निकालना चाहते हैं क्योंकि बीएड वालों ने, बीएड वालों की जो डिग्री है वो ज़्यादा हायर एजुकेशन है। मुझे नहीं पता इस देश में कौन-कौन से ऐसे एग्ज़ाम है जिसमें कोई किसी के आदमी को बस इसलिए निकाल दिया जाता है कि उसने हायर एजुकेशन प्राप्त कर लिया है। मुझे नहीं पता कि चपरासी के एग्ज़ाम में जो लोग पीएचडी किए हुए हैं उनको छांट दिया जाता है या नहीं दिया जाता है, आप लोग ही कभी बताइएगा। बेरोज़गारी का आलम यह है कि नौकरी मिल नहीं रही है और जो मिल रही है उसमें खुद अभ्यर्थी भी सर फुटोगल करने के लिए एकदम उतारू है। बिहार की तरफ से जो है धनंजय कुमार, इन्होंने केस किया हुआ है। राजस्थान के मामले में ज़बरदस्ती पैर फंसा के केस किए हैं और इनकी तरफ से जो वकील थे, कल वकील भी उतरे हुए थे और इन्होंने जोर देकर कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट में जज को कहा कि आप बिहार में 7वें चरण पे स्टे लगवाइए, बिहार के मामले में आप स्टे दीजिए, बिहार में बीएड को बाहर निकलवाइए। ठीक है, हालाँकि जज साहब ने कोई स्टे देने से इनकार कर दिया। उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि जो 16 नवंबर का फैसला होगा वो, वो सबको मानना, वो सब पर लागू होगा। उन्होंने इस शब्द का प्रयोग नहीं किया है कि सबको मानना होगा। उन्होंने एक ही बात कहा है कि 16 नवंबर का फैसला सबके लिए कॉमन होगा, इसलिए हर एक राज्य के बारे में अलग-अलग क्या निर्णय दिया जाए। तो बीएड के अभ्यर्थियों के साथ एक समस्या ये भी है कि बिहार में ही अगर बात किया जाए तो लगभग कम से कम 50 से संतावन या छप्पन परसेंट जो लोग हैं इन्होंने बीएड किया हुआ है। ठीक है, डीएलएड के अभ्यर्थियों की संख्या कम है, इस बात को आप जानिए। दो बार हमने पोल करवाया है, विश्वास नहीं हो तो कभी किसी भी चैनल पे आप पोल करवा के देख देख लीजिए, उस पर भी विश्वास नहीं हो तो आप पूरे बिहार में घर घर घूम के डाटा खुद से इकट्ठा कर लीजिए। पचास से छप्पन प्रतिशत लोग बीएड किए हुए हैं और स्वाभाविक बात है कि वन टू फाइव में ही सीटें ज़्यादा आती हैं और सिक्स टू एट में वैसे भी आपने भी देखा होगा कि सीटों की संख्या में कटौती की गई है और यहाँ पर सीटें प्रमोशन के जरिए भरे जाने के लिए आधी सीटें, फिफ्टी परसेंट सीटें रख ली गई हैं। जब सीटें वन टू फाइव में ज़्यादा है, यहाँ पे आप बीएड को बाहर करने के लिए बिहार से ही अभ्यर्थी केस किए हुए हैं, तो स्वाभाविक बात है कि इससे चिंता होती है लोगों को। बहुत सारे लोग अक्सर मैसेज करते हैं, कमेंट करते हैं, आप लोग के मैसेज आते रहते हैं, देखते हैं, प्रत्येक का रिप्लाई कर पाना संभव नहीं है। लेकिन यहाँ एक ही बात कहेंगे कि देखिए, स्पष्ट रूप से हम हो या कोई हो, चाहे कोई कितना भी सर फोड़ ले, ये नहीं कह सकता कि बीएड वन टू फाइव में शामिल अभी हो, होगा या नहीं होगा। आप चाहे कितने भी तर्क दे दे, दावे दे दे, लेकिन आपके मन में भी तो संदेह रहेगा ही। कुछ भी है, फैसला तो सुप्रीम कोर्ट को ही करना है, हम हमें आपको करना होता तो हम लोग तो आज कर देते। लेकिन मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट सहानुभूतिपूर्वक एक बार विचार करेगी बीएड के मामले में, क्योंकि ये एक दो अभ्यर्थियों का मामला नहीं है। कम से कम साठ से अस्सी हज़ार ऐसे लोगों का मामला है जो पहले से नौकरी में है और बीएड किए हुए अभ्यर्थियों की बात करें तो देश में लाखों से ऊपर अभ्यर्थी है। हमेशा पूरे देश में भी डाटा निकाला जाएगा, डीएलएड से ज़्यादा कैंडिडेट हमेशा आपको बीएड के ही मिलेंगे। ठीक है, तो फिलहाल के लिए यही 7wacharan कब आएगा, ये तभी आएगा जब आपका नियमावली 2022 पास हो जाएगा। ये जब तक पास नहीं हुआ है तब तक आप संदेह की स्थिति में ही रहेंगे। और आप ही सोचिए कि अगर सरकार को वैकेंसी लाना रहता तो कम से कम 6-7 ऐसी कैबिनेट की मीटिंग हो चुकी है जिसमें हम लोग उम्मीद करते हैं, जब भी हम लिखते हैं कि आज कैबिनेट की बैठक है, आप लोग उसके कमेंट में रिप्लाई करते हैं कि कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। हम इस आशा में नहीं लिखते हैं कि आज ये कैबिनेट की बैठक में घोषणा हो जाएगी कि हाँ 7wacharan इस तारीख को आ रहा है। कम से कम कुछ तो काम हो, कम से कम नियमावली ही तो पास हो। एक सीढ़ी चढ़िएगा उसके बाद दूसरी सीढ़ी आएगी। ज़्यादा तेज़ी से दौड़ने पर गिरने का खतरा बना रहता है। तो कम से कम नियमावली 2022 पास हो जाती, इसके बाद ही तो हम कह पाते हैं कि हाँ अब 7wacharan के लिए कुछ हो, लेकिन यहाँ पे तो नियमावली ही पास नहीं हो रही है। और पता है, मुझे स्पष्ट रूप से पता है कि कुछ बीटेट वाले भी अभ्यर्थी होंगे, खुश होकर नीचे कमेंट करेंगे, तो उनके लिए भी यही कहना है कि अगर 7wacharan वाले को समस्या है तो समस्या तो खैर आपकी भी है कि सीबीएसई की तरफ से आपका भी जो नोटिफिकेशन है वो सीटेट का जारी नहीं हो रहा है। इसलिए फ़िलहाल दोनों तरह के अभ्यर्थी समस्या में है। देखिए आगे क्या होता है, फिर जैसे ही कोई सूचना आती है बड़ी तो आप लोग तक हम पहुंचाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें।